Learn English grammar quickly मतलब जल्दी से हम इंग्लिश ग्रामर कैसे सीखें। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो प्रिपरेशन करते हैं, उनको ये दिक्कत आती है कि इंग्लिश ग्रामर उनको याद ही नहीं रहता। वो समझ नहीं पाते हैं और अगर समझ भी गए तो उसको अप्लाई नहीं कर पाते हैं प्रैक्टिकली। जब क्वेश्चन सामने आता है तो वो दिक्कत है। तो हम चीज़ें कैसे सीखें, जल्दी कैसे सीखें? तो ये चीज़ मेरे साथ हुआ था। एक्चुअली ये मेथड मैंने ट्राई किया नहीं था, ये हो गया था मेरे से। बाद में मैंने पता चला कि हाँ ऐसे भी हो सकता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है, ठीक है। ये कोई ट्रेडिशनल मेथड नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि मतलब पहले से ही कोई किया है या मैं भी कोई किया होगा, लेकिन मुझे नहीं पता वो चीज़, लेकिन ये चीज़ मेरे से मेरे साथ हुआ था। मैं शेयर कर रहा हूँ पूरा अपना जो चीज़ मेरे साथ हुआ था। ये जो चीज़ के लिए एक चीज़ बताऊँगा कि जो जिनका रीडिंग हैबिट नहीं है, ठीक है, उनको शायद वो ये चीज़ दिक्कत आ सके, मैं भी ना भी आ सके, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि आपका रीडिंग हैबिट होना ज़रूरी है ये चीज़ करने के लिए। या तो अगर नहीं है तो रीडिंग हैबिट आप डेवलप कर लेना। कैसे? कि आप थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा आर्टिकल्स, इंग्लिश आर्टिकल पढ़ने की कोशिश करो, इंग्लिश न्यूज़ सुनने की कोशिश करो, मतलब अपने आप को इंग्लिश एनवायरनमेंट में ढालने की कोशिश करो। आप अपने आप को इंग्लिश एनवायरनमेंट में जितना ज़्यादा इन्वॉल्व करोगे, अपने आप को इंग्लिश एनवायरनमेंट के साथ जितना ज़्यादा इन्वॉल्व करोगे, वो लैंग्वेज उतना जल्दी सीख जाओगे, ठीक है। उसके बाद ये चीज़ करना। अब क्या हुआ था मेरे प्रिपरेशन के टाइम पे, मैं बता रहा हूँ क्या हुआ था। प्रिपरेशन के टाइम पे मेरे सामने था कि टॉपर्स जैसे इंटरव्यूज़ होते हैं, जो जितने भी टॉपर्स के इंटरव्यू से मैंने देखा था कि ये ये किताब पढ़ना है, ठीक है। उस टाइम दो ही किताब थे, और प्लिंथ टू पैरामाउंट या तो मिरर ऑफ कॉमन एरर। तो मैंने चूज़ किया था मिरर ऑफ कॉमन एरर, ठीक है। प्लिंथ टू पैरामाउंट मैंने पहले चूज़ नहीं किया था, बाद में मैंने जब किताब पढ़ा तो मैं देखा कि ये भी बहुत अच्छा किताब है, तो लेकिन मैं पहले plinth mirror of common error मैंने चूज़ कर लिया था। अब ये मेरे पास चैलेंज था कि मेरे को ये ग्रामर पढ़ना है या क्वेश्चंस करना है। मेरे पास ये चैलेंज था क्योंकि मुझे ग्रामर पढ़ने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था स्टार्टिंग में, ठीक है। बहुत सारे चैप्टर्स थे और मैं जब पेज वगैरह पलट के देखने लगा तो थोड़ा बोरिंग जैसा फील हुआ कि यार ये सब तो पता नहीं है मुझे। इनिशियल टाइम में बता रहा हूँ, प्रिपरेशन का पहला फेज, तो कैसे करूँ। उसके बाद मैंने उस टाइम मैंने किरण जो प्रीवियस ईयर का बुक था वो भी मैंने परचेज़ किया हुआ था, तो उसको भी मैंने परचेज मतलब देखा, पलट के देखा, तो मुझे क्वेश्चंस करने में ज़्यादा मज़ा आ रहा था। तो क्वेश्चंस जब देखा मेरे को मन किया कि यार चलो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अपने ऐसे गेस करता था कि इंस्ट्रक्शन पहले पढ़ लिया, कॉमन एरर का इंस्ट्रक्शन है कि ये जो चार या पांच स्लैश करके दिया हुआ है, ऑब्लिक करके, ये चार या पाँच पार्ट में से कौन सा पार्ट में एरर है हमको फाइंड आउट करना है। तो ये इसका इंस्ट्रक्शन था। तो मैं बता रहा हूँ कि पहले कैसे स्टार्ट हुआ था प्रिपरेशन। तो इंस्ट्रक्शन के वाइज मैं सेंटेंस पढ़ा और अपना जो भी मेरे पास इंस्टिंक्ट है, इंग्लिश जितना भी मेरा इंग्लिश लैंग्वेज का समझ था, ग्रामर तो उतना अच्छा पता नहीं था मुझे स्टार्टिंग में, लेकिन जो समझ था उसके हिसाब से मैं गेस कर रहा था। देखो मुझे पता नहीं था कि आंसर क्या है, मैं गेस कर रहा था कि आंसर क्या होगा। मैं गेस किया कि हाँ ये पार्ट सी में मेरे को एरर लग रहा है। तो मैंने सोल्यूशन का पार्ट निकाल के देखा कि पार्ट सी एरर है क्या, हाँ एरर है, लेकिन मुझे रीज़न नहीं पता था कि एक्चुअली पार्ट सी में गलत क्या है। लेकिन जब मैं सोल्यूशन देखा तो मुझे पता चला कि हाँ ये पार्ट सी में ये चीज़ गलत है और इसका सही क्या होगा वो वो लिखा हुआ है और क्यों होगा वो भी लिखा हुआ है विथ ग्रामर, ग्रामर लैंग्वेज में। तो ये चीज़ समझने के लिए मेरे को बहुत समय लग गया। तो मैंने क्या डिसाइड किया, मैं बोला कि यार मुझे तो अभी किताब पढ़ने में अच्छा नहीं लग रहा, मेरे को बोरिंग फील हो रहा है। तो मैं मैंने ये किया कि मैं पहले क्वेश्चंस कर लेता हूँ, सारे क्वेश्चंस कर लेता हूँ, जितने भी सारे क्वेश्चंस है उस टाइम एट एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड क्वेश्चंस थे कॉमन एरर के, और सेंटेंस इंप्रूवमेंट की लगभग उसी टाइप के क्वेश्चंस थे। तो मैंने पहले सारे क्वेश्चंस कर लिए एक एक करके सारे क्वेश्चन। तो 800 या 900 क्वेश्चन में से दोस्तों मेरे 700 क्वेश्चंस तो गलत ही हो गए, ठीक है, मैं ऑनेस्टली बता दे रहा हूँ। आठ पहला फेज में, पहला अटेम्प्ट में 800 या 900 क्वेश्चन में से 700 तो स्ट्रेट गलत ही हो गए, मतलब उसका आंसर ही सही नहीं आया। लेकिन उससे मेरा फ़ायदा ये हुआ, देखो इस चीज़ का करने का मेरा फ़ायदा क्या हुआ, पूरा बात अगर सुनोगे तो समझ पाओगे कि इस चीज़ का मीनिंग क्या है, मैं क्या किस लिए बता रहा हूँ और कैसे आप क्विकली सीख पाओगे। जब मैंने कंप्लीट किया, कंप्लीट करने के बाद मुझे ग्रामर का नॉलेज नहीं था स्टार्टिंग में, लेकिन वो कंप्लीट करने के बाद थोड़ा बहुत नॉलेज हो गया था मुझे ग्रामर का, क्योंकि मैं वो सारे टर्मिनोलॉजी पढ़ना सोल्यूशन में, सोल्यूशन वाइज एक एक क्वेश्चन सॉल्व करते करते अपना हिसाब से मैं सॉल्व करता था। गेस किया मैंने आंसर, और अगर आंसर नहीं आया, अगर देखता मैं सोल्यूशन देखता कि आंसर सही है गलत है, अगर सही है तो मैं सोल्यूशन पढ़ने की कोशिश करता, अगर गलत है तो पढ़ना ही है एनी how. लेकिन मेरा एक फ़ायदा ये था कि जब सही क्वेश्चन होता था फिर मैं उसको स्किप नहीं करता था, उसका मैं सोल्यूशन पढ़ने की कोशिश करता था। वहाँ से जो 800-900 क्वेश्चन किया, वहाँ से बहुत सारा नॉलेज मेरे को वहाँ पे गेन हो गया। उसके बाद वैसे मैंने सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी ख़त्म कर लिया था, ठीक है। उसके बाद मैंने किताब पकड़ा मिरर ऑफ कॉमन एरर, मतलब ग्रामर चैप्टर वाइज पढ़ने की कोशिश की। मुझे एक मिरेकल जैसा फील हुआ, मतलब एक ऐसा फील हुआ कि मुझे ये सारा चीज़ पता है। क्यों मैं बता रहा हूँ क्यों मुझे फील हुआ, क्योंकि वो जो मिरर ऑफ कॉमन एरर एक कॉम्पिटिटिव बुक है, ठीक है दोस्तों, ये कोई एकेडमिक बुक नहीं है, कॉम्पिटिटिव है। Competitive Examination के लिए उस पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है। मिरर ऑफ कॉमन एरर हो और प्लिंथ टू पैरामाउंट, दोनों, ये दोनों book examination point of view से बनाया गया है, Competitive Examination, CGL हो, बैंक हो, सारे एग्जाम। तो जब मैं ग्रामर पढ़ रहा था उस टाइम मुझे फील हुआ कि इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने प्रैक्टिस किया हुआ है, ऑलरेडी प्रैक्टिस किया हुआ है, तो मैं अच्छे से कनेक्ट कर पा रहा था, वो जो भी लिखा हुआ एक्सप्लेनेशन उसको कनेक्ट कर पा रहा था। इसके वजह से मेरे को ग्रामर बहुत अच्छे से समझ में आया। ये मुझे फील हुआ अच्छे से कि पहले मैं क्वेश्चन करने के बाद जब मैं ग्रामर पढ़ा, मुझे ग्रामर बहुत अच्छा समझ में आया। और ये मैं बाद में सोचा कि ऐसा क्यों, अगर मैं पहले ग्रामर पढ़ता बाद में क्वेश्चन करता तो क्या होता। ये चीज़ मैं जब फाइंड आउट करने की कोशिश की कि पहले ग्रामर पढ़ने के बाद बाद में अगर क्वेश्चन करता तो क्या होता है। पहले जब मैं पढ़ता वहाँ पे मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बोरिंग जैसा फील होगा और कुछ नहीं, क्योंकि मुझे इनिशियली कुछ भी पता नहीं है क्या एग्जाम में पूछता है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कोई भी नॉलेज नहीं था। तो अगर मैं पहले ग्रामर पढ़ता तो उससे क्या होता, मुझे कोई किसी टॉपिक के बारे में कुछ पता नहीं है, बस सिंपली जैसे हम समुद्र में कूद गए और हमको डायरेक्शन नहीं पता है कि किस तरफ जाना है, हम ऐसे ही मतलब तैर रहे हैं वहाँ पे, उस टाइप का फील आएगा अगर आप पहली बार मतलब पहले ग्रामर पढ़ोगे बाद में क्वेश्चन करोगे तो। मैंने क्या किया, जब मैं क्वेश्चन सारे प्रैक्टिस कर लिया, जब मैं फिर ग्रामर पढ़ने बैठा तो मेरे को डायरेक्शन पता चल गया कि एक्चुअली किस कैसे पढ़ा जाता है, और हर चीज़ मेरे को ग्रामर में समझ में आ, आने लगा। और एक चीज़ नोटिस किया कि मेरे को रटना नहीं पड़ा, क्योंकि वो जो भी रूल लिखा हुआ है मैं कनेक्ट कर पा रहा था, क्योंकि क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी सॉल्व करके रखे हुए थे। अब एक बार फिर से मैंने ग्रामर पढ़ लिया, एक बार क्वेश्चंस कर लिया था, फिर ग्रामर पढ़ा, मेरे को बहुत अच्छे से समझ में आया, अच्छे से समझा, फिर मैंने क्वेश्चंस किया। फिर मैं मेरे को जहाँ जहाँ लग रहा था ये, ये जो ग्रामर यहाँ पे पढ़ाया है, ये जो रूल यहाँ पे पढ़ाया है, ये रूल मैंने इस क्वेश्चन में देखा था। मैं फट से उस किताब को निकाल के वो क्वेश्चन देखने ढूँढने की कोशिश करता कि कौन से क्वेश्चन में मैंने वो चीज़ देखा था। जब मैं देख लेता कि हाँ इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो हाँ मतलब एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ये रूल वहाँ पे एप्लीकेबल है, ठीक है। तो इनिशियल फेज में ऐसा प्रिपरेशन होता है कि हम मतलब खुशी लगता है कि अंदर से कि हाँ कुछ तो मैंने फाइंड आउट किया। तो धीरे धीरे करके मैंने जितने भी जो पंद्रह सोलह ग्रामर चैप्टर थे सारे मैंने ख़त्म कर दिए। उसके बाद फिर से मैंने वही क्वेश्चंस को रिपीट में लगाया, किरण के क्वेश्चन, सेंटेंस इंप्रूवमेंट और कॉमन एरर। वो जो सात सौ, आठ सौ, आठ सौ क्वेश्चन में से मेरे जो, या आठ सौ, नौ सौ क्वेश्चन में से मेरे जो सात सौ गलत हुए थे, अब वो सात सौ गलत नहीं हुए दोस्तों। टोटल चार सौ, लगभग चार सौ ऐसे गलत क्वेश्चन हुए, बाकी सब मेरे सही होने लगे, ठीक है। फिर से ग्रामर, अब ग्रामर एक बार आप पढ़ लिए तो ऐसा नहीं कि एक बार पढ़ लिए तो छोड़ दिए, नहीं, आपको हमेशा रिपीट में रखना है, हमेशा आपको रिवीजन करते रहना है, करते रहना है। एक बार ख़त्म हो गया फिर से रिवीजन करो, एक, एक बार ख़त्म हो गया फिर से रिवीजन करो, ऐसे कंटिन्यूस रिवीजन करने से वो चीज़ आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाएगा, ठीक है। हम प्रिपरेशन करते हैं इसलिए हम बार बार रिपीट करते हैं ताकि वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाए और वो जल्दी जल्दी से क्लिक हो, जब भी हमको इन्फॉर्मेशन ज़रूरत पड़े फट से याद आए, ठीक है। जो चीज़ हमारे सबकॉन्शियस माइंड में नहीं है, कॉन्शियस माइंड में है, उसको रिकॉल करने के लिए बहुत टाइम लगता है। जो चीज़ सबकॉन्शियस माइंड में चला जाता है उसको रिकॉल करने के लिए टाइम नहीं लग-, नहीं लगता है, वो एक टाइप का आपका नेचर बन जाता है, आप एक टाइप का आपका अपने बॉडी में आपके आ गया वो चीज़, ठीक है। अब आपको दिक्कत नहीं, आपको उसको होल्ड करके कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपके शरीर में है, जब ज़रूरत है बाहर निकलेगा, जब ज़रूरत नहीं है चुपचाप अंदर बैठेगा, उस टाइप का हो जाता है, ठीक है। तो जल्दी सीखने का यही ट्रिक है कि अगर आप चाहते, देखो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसी को करो और कोई मेथड काम नहीं करेगा, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ मेरे साथ हुआ है और ये चीज़ मैंने अच्छे से फील किया हुआ प्रैक्टिकली कि पहले अगर आप क्वेश्चंस करते हो उसके बाद आप ग्रामर चैप्टर पढ़ते हो ना, तो उसका समझ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। आप ट्राई करके देखो, आप किरण करने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करो कि, अ, कोई एक चैप्टर वाइज के क्वेश्चंस कर लो। मान लो कि नाउन ग्रामर चैप्टर पढ़ने से पहले नाउन के क्वेश्चंस पहले प्रैक्टिस करो अपने आप से। जितना भी आपका नॉलेज है, जितना भी आपका इंग्लिश का समझ है, उस हिसाब से आप गेस करने की कोशिश करो कि आंसर क्या है। सेंटेंस पढ़ो, समझो कि सेंटेंस क्या लिखा हुआ है और ये स-, अ, सम-, समझने की कोशिश करो कि एक्चुअली गलत कहाँ पे है, ठीक है। सेंटेंस हम जब पढ़ते हैं, हम, हमको अगर इंग्लिश लैंग्वेज का समझ है, सेंटेंस अगर पढ़ेंगे तो जहाँ पे अगर गलत होगा तो वहाँ पे थोड़ा खटकेगा हम लोग को कि यहाँ पे तो कुछ एक ऐसा लग रहा है कि मिसिंग है, यहाँ पे कुछ ऐसा ऑकवर्ड फील हो रहा है, ऑड फील हो रहा है, इस टाइप का फीलिंग आएगा। तो उस फील के हिसाब से पहले आप क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको रूल पता नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप उस फील के हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो। उसके बाद एक बार क्वेश्चन सारे कर लिए, देख लिए, फिर आप वही नाउन चैप्टर को पढ़ो। नाउन चैप्टर पढ़ने के बाद आपका देखना आपको बहुत इंटरेस्ट लगेगा, पढ़ने में मज़ा आएगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी प्रैक्टिकल कर चुके, मतलब आप प्रैक्टिकल कर चुके हो। अब थ्योरी पे आए, जो जिनको प्रैक्टिकल पहले से पता होता है, जो प्रैक्टिकल में जिनको हर चीज़ पता है प्रैक्टिकल में क्या है, और वो बंदे को अगर थ्योरी पढ़ाए ना तो उसका हर एक डॉट कनेक्ट हो जाता है, हर एक डॉट जो डाउट था वो सारे कनेक्ट हो जाता है और उसको इंटरेस्ट आता है, समझने में अच्छा लगता है। और दूसरे तरफ एक बंदा होगा जिसने क्वेश्चंस किया नहीं, उसको हम डायरेक्ट थ्योरी पढ़ाएंगे तो उसको नींद आएगा, कुछ समझ में नहीं आएगा। बाद में जब क्वेश्चन करेगा, हाँ उसको तब रिकॉल हो, लेकिन समझ आपका ज़्यादा बढ़ेगा अगर आपने पहले से क्वेश्चंस किया हुआ है, बाद में आपने ग्रामर चैप्टर पढ़ा है, ठीक है। तो बस इसको ट्राई करके देखना है, कि आजमा के देखना है, एक दो चैप्टर करके देखो, अगर ये चीज़ आपके लिए काम करे तो इसको कंटिन्यू करना है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये बहुत जल्दी वे है, क्विक वे है इंग्लिश ग्रामर लर्न करने के लिए। क्योंकि एक बार क्वेश्चन करने के बाद ग्रामर पढ़ोगे तो वो जो समझ आपका रहेगा ना वो लॉन्ग टर्म तक रहेगा और जल्दी से आप सीख जाओगे, आपको ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है।
जैसे कि मैंने कहा कि आपका सबकॉन्शियस ब्रेन तक वो जल्दी पहुंच जाएगा, ठीक है। और जो चीज़ हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन तक जल्दी पहुंच जाता है वो चीज़ हम जल्दी सीख जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ट्राई करना, एक दो चैप्टर के साथ ट्राई करो। आपके पास चैप्टर वाइज बुक तो होगा ही, प्लिंथ टू पारामाउंट बुक होगा, उसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चंस दिए हुए हैं एंड में। तो मान लो कि सब्जेक्ट, सब, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कर रहे हो, पढ़ने से पहले क्वेश्चंस लगा लो थोड़ा, फिर पढ़ो, देखना दोनों में डिफरेंस है। एक चैप्टर डायरेक्ट पढ़ो, बाद में क्वेश्चन लगाओ, और एक चैप्टर फिर पहले क्वेश्चंस करो, बाद में आप ग्रामर चैप्टर उसका पढ़ो, दोनों में डिफरेंस आपको नज़र आएगा। जहाँ पे आप कंफर्टेबल हो आप वो चीज़ करना। लेकिन एक चीज़ याद रखना, पहले क्वेश्चंस करके बाद में वही ग्रामर चैप्टर पढ़ने का जो मेथड है, इससे आप जल्दी सीखोगे। बस इस चीज़ को याद रखना। ये चीज़ मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ ताकि आपको हेल्पफुल हो। So thank you for watching this video, have a nice day, take care. Comment section में ज़रूर बताना अगर हेल्पफुल हो तो, ठीक है। इंतज़ार रहेगा। बाय। एंड करते हैं लाइव सेशन।